नमस्कार केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी श्री नितिन गड़करी जी गुजरात के मुख्यमंत्री श्री विजय जी आटो इंड़स्ट्री से जुड़े सभी स्टेक्षोल्डर्स, सभी OEM एशोशेशन, मेटल और स्क्रेपिंग इंड़स्ट्री के सभी मेंबर्स, देवियों और सज्जनों पच्चतरवे स्वतंत्रता दिवस से पहले, आज का ये कारकम आत्मों निर्भर भारत के बड़े लक्षों को सित्व करने की दिशा में एक और एहम कदम है आज देश नेशनल अटोमोबाइल स्क्रेपेज पॉलिसी लॉंज कर रहा है ये पॉलिसी नए भारत की मोबिलिटी को, ओटो सेक्टर को नई पहचान देने वाली है देश में वेहिकल पॉपुलेशन के मोडरनाइजेशन को अन्फिट वेहिकल्स को एक साइन्टिफिक मेनर में सडकों से हटाने में ये पॉलिसी बहुत बड़ी भूमी का निभाएगी देश के करीब करीब हर नागरिक, हर इंडिस्ट्री, हर क्षेत्र पर इससे सकारात्मग परिवर्टन आएगा साथियों आप सभी जानते हैं कि देश की अर्थेववस्ता के लिए मोबिलिटी कितना बड़ा फेक्टर है मोबिलिटी में आई आधुनिक्ता, ट्रावेल और ट्रांस्पोर्टेशन का बोज तो कम करती है आर्थिक विकास के लिए भी मददगार साबित होती है 21 सदी का भारत clean, congestion free और convenient mobility का लक्ष लेकर चले यह आज समय की मांग है और इसलिए सरकार द्वारा आज का यह कदम उठाया गया है और इसमें इंड़स्ट्री के आप सभी दिग्यज़ों की आप सभी stakeholders की बहुत बड़ी भूमिका है साथियों नई scraping policy waste to wealth कचरे से कंचन के अभ्यान की circular economy की एक एहम कड़ी है यह policy देश के शहरों से production कम करने और परियावरन की सुरक्षा के साथ तेज विकास के हमारी commitment को भी दरसाती है reuse, recycle और recovery के सिद्धान पर चलते हुए यह policy auto sector में, metal sector में देश की आत्मनिर्भरता को भी नई उर्जा देगी इतना ही नहीं यह policy देश में 10,000 करोड रुपे से अधिक का नया निवेस लाएगी और हजारों रोजगार का निर्मार करेगी साथियो, आज चो प्रोग्राम हमने launch किया है उसकी timing अपने आप में बहुत विशेस है हम आजादी के 75 वर्स में प्रवेश करने वाले है यहां से देश के लिए अगले 25 वर्स बहुत महत्वप्रून है इन आने वाले 25 साल में हमारे कामकाच के तरीका हमारे रोजमरा के जीवन हमारे व्यापार कारोबार में अनेक अनेक परिवर्तन होने वाले हैं होंगे ही जिस तरह टेकनोलोजी बदल रही है हमारी लाइफस्टाइल हो या फिर हमारी एकॉनमी दोनों में बहुत बदलाव होगा इस परिवर्तन के बीच हमारे परियावरन, हमारी जमीन, हमारे संसादन, हमारे रोव मट्रियल, इन सभी की रक्षा भी उतनी ही जरूरी है टेकनोलोजी को ड्राइव करने वाले रेर अर्थ मेटल्स जो आज ही रेर है लेकिन जो मेटल आज उपलब्द है वो भी कब रेर हो जाएंगे यह कहना मुश्किल है बविश्य में हम टेकनोलोजी और इनोवेशन पर तो काम कर सकते हैं लेकिन जो धर्ती माता से हमें संपदा मिलती है वो हमारे हाथ में नहीं है इसलिए आज एक तरफ भारत डीप ओशन मिशन के माध्यम से नई संभावनाओं को तलास रहा है तो वही सरकुलर एकानामी को भी तोट्साहित कर रहा है कोशिज यह है कि विकास को हम सस्तेनेबल बनाएं एन्वार्मेंट फ्रेंडली बनाएं क्लाइमेट चेंज की चुनवतियां हम आए दिन अनुभव कर रहे हैं इसलिए भारत को अपने हित में अपने नागरीकों के हित में बड़े कदम उठाने जरूरी हैं इसी सोच के साथ बीते सानों में एनर्जी सेक्टर में अभुत्पुर्व काम हुआ है सोलार और विन पावर हो या फिर बायो फियल आज भारत दुनिया में अग्रणी देशों में शामिल हो रहा है वेस्ट वेल्ट का एक बहुत बड़ा भियान चलाया जा रहा है इसको सच्छतां से भी जोड़ा गया है और आत्मन दिरभरता से भी जोड़ा गया है बल्कि आजकां तो हम सडकों के निर्माण में वेश्ट का बड़ी मात्रा में उप्योग कर रहे हैं सरकारी बिल्डिंग गरीबों के लिए घर के निर्माण में भी री साइकलिंग को प्रुसाहित किया जा रहा है साथियों ऐसे ही अनेक प्रयासों में आज आटोमेबिल सेक्टर का नाम भी जूड़ गया है इस पॉलिसी से सामान्य परिवारों को हर प्रकार से बहुत लाब होगा सबसे पहला लाब तो यह होगा कि पुरानी गाड़ी को स्क्रेप करने पर एक सर्टिफिकेट मिलेगा यह सर्टिफिकेट जिसके पास होगा उसे नई गाड़ी की खरीद पर रेजिस्ट्रेशन के लिए कोई पैसान नहीं देना होगा इसके साथ ही उसे रोड टेक्स में भी कुछ छुट दी जाएगी दूसरा लाब यह होगा कि पुरानी गाड़ी की मेंटेनन्स कॉस्ट, रिपेर कॉस्ट, फ्यूवल एपिजन्सी इसमें भी बच्चत होगी दीसरा लाब सीधा जीवन से जुड़ा है पुरानी गाड़िया, पुरानी टेक्नलोजी की कारण, रोड एक्सिडेन का खत्रा बहुत अधिक रहता है उससे मुक्ति मिलेगी चौथा, इससे हमारे स्वास्त पर, प्रदूशन के कारण जो असर पड़ता है, उसमें भी कमी आएगी और सबसे बड़ी बात ये है, कि इस पॉलिसी के तहट, गाड़ी सिर्फ उसकी एज देखकर ही स्क्रेप नहीं की जाएगी गाड़ियों का वैज्ञानिक तरीके से, और अथोराइज, आटोमेटेड, टेस्टिंग सेंटर्स पर फिटनेस टेस्ट होगा अगर गाड़ी अनफिट होगी, तो वैज्ञानिक तरीके से स्क्रेप किया जाएगा इसके लिए देश भर में जो रजिस्टर्ड वेहिकल स्क्रेपिंग फसिलिटी बनाई जाएगी वो टेक्नलोजी डिवन हो, ट्रांस्परेंट हो, ये भी सुनिशित किया जाएगा साथियों, फॉर्मल स्क्रेपिंग पर क्या लाब होता है, गुजरात ने तो उसे साक्षात अनुभव किया है और अभी नितिन जी ने भी इसका वर्णन किया गुजरात के अलंग को सिप रिसैक्लिंग हब के रुप में जाना जाता है अलंग दुनिया की सिप रिसैक्लिंग इन्डिस्टी में अपनी हिस्सेदारी तेजी से बढ़ा रहा है शीप रिसैक्लिंग के इस इंफास्टेक्टर ने यहां रोजगार के हजारों नए अफसर तयार किये हैं इस पूरे ख्षेत्र में इन्फा सेक्टर भी है और कुशल, स्कील, मैन पावर भी है। ऐसे में जहां जोंके बाद गाडियों की स्क्रेपिंग का भी ये बहुत बड़ा हब बन सकता है। साथियों, स्क्रेपिंग पॉलिसी से पुरे देश में स्क्रेप से जुड़े सेक्टर को नई उर्जा मिलेगी, नई सुरक्षा मिलेगी। विशेश रुप से स्क्रेपिंग से जुड़े जो हमारे कामगार हैं, जो छोटे कारोबारी हैं, उनके जीवन में बहुत बड़ा बड़लाव आएगा। इससे कामगारों को सुरक्षित माहोल मिलेगा, संगडित छेतर के दुसरे करवचारियों जैसे लाब भी उनको मिल पाएंगे, इतना ही नहीं, स्क्रेप का काम करने वाले छोटे कारोबारी हैं, और थोराइज क्रेपिंग सेंटर के लिए कलेक्शन एजन्स का काम भी कर सकत हैं, साथिवां इस प्रोग्राम से ओटो और मेटल इंडिस्ट्री को बहुत बड़ा बुस्ट मिलेगा, बीते साली हमें लगभक 23,000 करोड रुपिय का, 23,000 करोड रुपिय का स्क्रेप स्टील इंपोर्ट करना पड़ा है, क्योंकि भारत में जो अभी तक स्क्रेपिंग होती है, वो प्रोडक्टिव नहीं है, एनर्जी, रीकवरी ना के बराबर है, हाई स्ट्रेंथ, स्टील एलोईज की पूरी वैल्यू नहीं निकल पाती, और जो किम्ती मेटल है, उनकी रीकवरी भी नहीं हो पाती, अब जब एक साइन्टिफिक टेक्नलोजी आधारी स्क्रेपिंग होगी, तो हम रेर अर्थ मेटल्स को भी रीकवर कर पाएंगे, साथियों, आत्मा निर्भर भारत को गति देने के लिए, भारत में इंडिस्ट्री को सस्टेनेबल और प्रोडक्टिव बनाने के लिए, निरंतर कदम उठाये जा रहे हैं, हमारी ये पूरी कोशित है, कि आटो मेनिफेक्टरिंग से जुड़ी वेल्यू चेन के लिए, जितना संभव हो, उतना कम हमें इंपोर्ट पर निर्भर रहना पड़े, लेकिन इसमें इंडिस्ट्री को भी थोड़े एक्स्ट्रा एफर्स की ज़रुरत है, आने वाले पचीज साल के लिए, आपके पनाज़ भी आत्म निर्भर भारत का एक स्पस्ट रोड़ मैप होना चाहिए, देशब, प्लीन, कंजेशन फ्री और कंविनेंट मोबिलिटी की तरफ बढ रहा है, इसलिए पुरानी एप्रोच और पुरानी प्रक्टिसीज को बदलना ही होगा, आज भारत, सिप्टी और क्वालिटी के हिसाब से, ग्लोबल स्टांडर्ड अपने नागरिकों को देने के लिए प्रतिवत है, बी एस फोर से बी एस सिक्स की तरफ सीधे ट्रांजीशन के पीछे यही सोच है, साथ क्यों, देश में ग्रीन और क्लीन मोबिलिटी के लिए सरकार रिसर्च से लेकर इन्फरस्ट्रक्चर तक हर स्टर पर व्यापक काम कर रही है, इथेनॉल हो, हाइड्रोजन फ्यूल हो, या फिर इलेक्ट्रिक मोबिलिटी, सरकार के इन प्रात्विक्ताओं के साथ इंड्रस्ट्री की सक्रिय भागिदारी बहुत जरूरी है, आर एंडी से लेकर इन्फरस्ट्रक्चर तक इंड्रस्ट्री को अपनी हिस्सेदारी बढ़ानी होगी, इसके लिए जो भी मदद आपको चाहिए, वो सरकार देने के लिए तैयार है, यहां से हमें अपनी पार्टर्शिप को नए लेवर पर ले जाना है, मुझे विश्वात हैं कि यह नया प्रोग्राम देश वास्यों में भी और आटो सेक्टर में भी एक नई उर्जा भरेगा, नई गति लाएगा और नए विश्वात का संचार भी करेगा, आज के इस महत्वपुण अवसर को, मैं नहीं मानता हूँ कि उद्ध्योग जगत के लोग जाने देंगे, मैं नहीं मानता हूँ कि पुरानी गाड़ियों को डोने वाले लोग इस अवसर को जाने देंगे, यह अपने आप में एक बहुत बड़ा परिवर्तन का विश्वास लेकर के आई हुई यह व्यवस्ता है, आज गुजरात में इस कारकम को लौँज किया गया है, इस पॉलिसी को लौँज किया गया है, और गुजरात का तो वैसे भी, और हमारे देश में भी सरकुलर एकौमी शब्दब नया आया होगा, लेकिन हम लोग तो जानते हैं कि अगर कपड़े पुराने होते हैं, तो हमारे घरों में दादी मा उसमें से ओड़ने के लिए रजाई मना देती हैं, फिर रजाई भी पुरी हो जाती हैं, पुरानी हो जाती है, तो उसको भी फार दोड़ करके कच्रा पोता के लिए उसका उप्योग करते हैं, एड़े रिसाइकलिंग क्या कहते हैं, सरकुलर एकौनमी क्या कहते हैं, वो भारत के जीवन में नहीं नहीं हैं, हमें बस वैज्ञानिक तरीके से इसको आगे बढ़ाना है, और वैज्ञानिक तरीके से आगे बढ़ाएंगे, तो भूजय विश्वास हैं कि कच्रे में से कंचन बनाने के इस अभियान में हर कोई सरीक होगा, और हम भी और नहीं नहीं चीजें आविश्कार करने की दिशा में सफल होंगे, मैं फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत शुबकामना ही देता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद.